नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Guruji world exam study platform में। This is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. उम्मीद है दोस्तों आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा, आप अच्छी तरीके से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक स्वर्ण क्रांति लिखने वाले हैं। अपनी कलम और अपनी एक कॉपी उठा लीजिएगा और आज ये वीडियो रहेगी यूपी टेट के लिए पहली वीडियो। यहां से हम शून्य से शिखर तक चलने वाले हैं। हर प्लेलिस्ट आपको पूरी तरीके से डिटेल में करवा दी जाएगी। पीडीएफ से लेकर हर पॉइंट आपको एक एक पॉइंट तीन भागों में तैयारी करवाएंगे, जिससे आने वाला एग्जाम अच्छी तरीके से आप क्रैक कर जाएंगे। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी से बस इतना कहना चाहेंगे कि आप बहुत परेशान रहते हैं कि सर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। अरे सर आप थोड़ी ना खराब हैं, आपका समय खराब है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आपका समय जिस दिन आएगा उस दिन आपका हेड और आपका टेल भी होगा। चलेंगे दोस्तों इस वीडियो में मनोविज्ञान व उसके क्षेत्र सरल भाषा में हर सब्जेक्ट को बेहतरीन तरीके से रोजाना 11 बजे आप इस वीडियो को देखेंगे। जो भी बहन, जो भी भाई अदर स्टेट से हैं वो भी कमेंट करें, उनके लिए बिल्कुल सेम वीडियो यही रहेगी। अब देखिएगा यहां पर मैंने कुछ नए पॉइंट भी जोड़े हैं बेहतरीन स्लाइड के साथ। मैंने पहले स्लाइड आपको दिखा देता हूं कि मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, और लास्ट में हम आप सभी के लिए मैंने देखिएगा पूरा चित्रात्मक आपको बताया है। लास्ट में मैंने आपके लिए क्वेश्चंस भी रखे हुए हैं। पूरी तरीके से एक वीडियो में एक चैप्टर पूरा खत्म होना ही तय है। सिंपल सी बात है, बस आपको थोड़ा सा संयम बना के रखना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं मनोविज्ञान की आधारशिला। मनोविज्ञान की आधारशिला में पहला पॉइंट है कि वैज्ञानिक काल से पूर्व मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र का ही पार्ट माना जाता था या अंश माना जाता था। दर्शन शास्त्र का मतलब क्या है आपको पता है क्या? जी हाँ, दर्शन शास्त्र को आपने खूब सुना होगा इंग्लिश में जिसको कहते हैं फिलोसफी। यानी अगर क्वेश्चन में आता है, कई बार एग्जाम में आया है, आप ही के एग्जाम में आया है, कहता है कि मनोविज्ञान पूर्व में किसका पार्ट था? अरे मनोविज्ञान सर दर्शन शास्त्र का पार्ट था। और दूसरा पॉइंट इसी श्रृंखला में हम जोड़ रहे हैं कि सन अठारह में मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला का आरंभ हुआ, उसके जनक विलियम वुंट हैं, ठीक है ना। ये तीन पॉइंट स्टार्टिंग के हैं, वो बहुत ही यूनिक पूछे जाते हैं। फिर हम चलते हैं बेहतरीन इतिहास से लेकर हर चीज पढ़ने वाले मनोविज्ञान की। अठारह के बाद मनोविज्ञान को एक अलग विषय के रूप में पहचान मिली। अब कौन से अलग रूप के विषय में पहचान मिली यही हम जानने वाले हैं। तो फटाफट इस पॉइंट को नोट करो, स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि पार्ट से जो क्वेश्चन बनता है एक तो यहां से बनता है और एक तो कहता है मनोविज्ञान किसका पूर्व में अंग रहा है, तो वो दर्शन शास्त्र का रहा है, ठीक है ना। अब चलेंगे दोस्तों यहां पर सबसे पहला पॉइंट आपको दिखाते हैं कि भैया मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी शब्द आया कहां से। तो दो क्वेश्चन बनते हैं, कहता है साइकोलॉजी शब्द किसने प्रयोग किया, कब किया, तीन बनते हैं, किसने किया, कब किया और किसमें किया। अरे सर पढ़ाने का तरीका आप देखेंगे तो मजा आने वाला है, क्योंकि आप हमारा परिवार है। सब्सक्राइब चैनल को तभी करना, हम सभी जानते हैं कि एक सरकारी विद्यालय में सरकारी हम मास्टर बनाते हैं आपको, क्योंकि यहां पर आपको केवल सरकारी अध्यापक बनाया जाता है। शिक्षक भर्ती में लगभग 12 करोड़ युवाओं ने अपने वीडियोस को देखा है। मतलब क्या है, मेरा एक मुद्दा है, ना ही मैं एसआई बनाता हूं ना पुलिस बनाता हूं, मैं कुछ नहीं, केवल मुद्दा सरकारी अध्यापक। सब्सक्राइब कर लेना हर बहन हर भाई, पूरा जीरो से शिखर तक आपको सरकारी सीट पर बैठा देंगे, उम्मीद करेंगे बहुत बढ़िया। देखिएगा दोस्तों, कह रहा है प्रयोग किसने किया था साइकोलॉजी का, तो दोस्तों साइकोलॉजी का प्रयोग किया था रुडोल्फ गोल्काय ने। अरे सर किसने किया था तो, तो मैं ठीक है रुडोल्फ गोल्काय मार दिया, लेकिन कब किया था? 1590 में किया था, ठीक है। अब पूछता है किसमें किया था, तो सुनिएगा मेरे भाई कि जब रुडोल्फ गोल्काय ने किया था इसका प्रयोग, तो भैया अपनी एक पुस्तक थी जिसका नाम था साइकोलॉजिया, ठीक है ना। साइकोलॉजिया की बात करते हैं और बहुत जगह अलग-अलग पुस्तक भी लिखा होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। साइकोलॉजिया की बात करते हैं, रुडोल्फ गोल्काय साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया है, 1590 में किया है। यह पॉइंट आपको याद रहना चाहिए। नेक्स्ट वन की बात करते हैं। बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं कि भाई ये बताओ अगली स्लाइड में कि जनक कौन है, विलियम जेम्स मारूं या अरस्तु मारूं, बहुत परेशान रहते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहला अगर आपको फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है तो अरस्तु को देनी है। कभी भी आपको एग्जामिनर जो पेपर आपको बनाएगा वो अरस्तु और विलियम जेम्स को साथ में नहीं रखेगा, ये 90% हम पॉसिबिलिटी बताते हैं। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, अगर आपको अरस्तु और विलियम जेम्स दोनों ऑप्शन में मिले तो मनोविज्ञान के जनक आपको अरस्तु ही लगाना है। रीजन भी बताया मैंने, 16वीं शताब्दी में एरिस्टोटल यानी अरस्तु के प्रयासों से मनोविज्ञान एक दर्शन शास्त्र यानी फिलोसफी से अलग हुआ था। अरस्तु को मनोविज्ञान का जनक कहा जाता था 16वीं शताब्दी से, याद रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अरस्तु ही रियल के मनोविज्ञान के जनक हैं, जबकि अरस्तु ऑप्शन में ना हो तो आप विलियम जेम्स मारेंगे। दूसरी चीज, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक अगर आ जाए तो भी आपको विलियम जेम्स मारना है जब अरस्तु ना हो। तीसरा क्वेश्चन, शिक्षा मनोविज्ञान के अगर जनक आ जाए तो आपको मिस्टर थॉर्नडाइक मारना है। चलूं आगे, बिल्कुल चलूंगा दोस्तों। और इसी श्रृंखला में हम देखते हैं कि भैया दो स्लाइड में जानेंगे मनोविज्ञान की उत्पत्ति का जो कारण है, क्या अर्थ है। शब्द की उत्पत्ति यूनानी यानी ग्रीक भाषा, अगर यूनान आ जाए तो संशय में मत पड़ना, यूनानी का मतलब ही होता है ग्रीक, ग्रीक, ठीक है ना, इंग्लिश वर्ड।
ग्रीक भाषा के दो शब्दों से बना। पिछली बार बच्चे परेशान हो गए, अरे सर मैंने तो ग्रीक पढ़ा था या तो यूनानी लिखा है, लेकिन ग्रीक और यूनानी ऑप्शन में कोई ना कोई में से एक ही आएगा, क्योंकि ग्रीक का मतलब ही यूनानी है, यूनानी का मतलब ही ग्रीक है। जैसे एक लड़का है उसका नाम सोनू है और उसी का नाम चंपू रख दिया, अरे लड़का थोड़ी ना चेंज हुआ है, नाम चेंज हो गया है। तो ऐसे ही साइकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग 1590 में रुडोल्फ गोल्काय ने साइकोलॉजिया पुस्तक में किया। अब बात आती है ये दो शब्दों से, यानी ग्रीक भाषा है, ये शब्द कौन सा है सर? ग्रीक भाषा है। ये दो शब्दों से बना है, यानी साइकी और लोगोस। इसका अर्थ है दोस्तों आत्मा और इसका अर्थ है अध्ययन है, ये सभी जानते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एक और नेक्स्ट स्लाइड में, बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं तो कहीं-कहीं विज्ञान भी लिखा होता है। अरे अध्ययन का मतलब होता ही है विज्ञान, स्टडी, किसी की हम स्टडी करते हैं। तो फिर से समझो इस चीज को नेक्स्ट स्लाइड में। ग्रीक भाषा का शब्द है साइकोलॉजी और ये दो भागों में टूट जाता है, साइकी प्लस लोगोज या लोगो। तो हम साइकी का मतलब है आत्मा और लोगो का मतलब है विज्ञान या अध्ययन। क्लियर? चलूं आगे। तो आत्मा का अध्ययन या आत्मा का विज्ञान बराबर मनोविज्ञान। जी हाँ सर, यही तो सिंपल सी परिभाषा हुई है, इसमें कौन सी दिक्कत है मेरे लाल? तो सिंपल बात आपका साइकी और लोगो, ठीक है। कुछ हम नई चीजें ऐड करने वाले हैं दोस्तों, बहुत सारे बच्चे परेशान रहेंगे कि भाई ये आपने पढ़ाया है तो नई चीजें भी ऐड है इसमें आज, तो टेंशन नहीं लेने का। जो आप अपने नोट्स में लिखे हैं नोट्स जरूर बनाना है। मैं सफलता की गारंटी लेता तभी हूं, हम नोट्स आपको प्रोवाइड भी कराएँगे एग्जाम के पहले, लेकिन नोट्स भैया ये है जरूर याद रखना, अपने हाथ से बनाना है, ठीक है। मनोविज्ञान की बात करें, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, प्लेलिस्ट पूरी आप देखना चाहेंगे देख लेंगे, ठीक है ना। अगर देखिएगा पीडीएफ ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, सर्च करें G U R U J I एक space W O R L D Guruji world. आप W O R L D है ना कि डब्ल्यू ओ आर डी, ठीक है ना। पहले अब बात करते हैं दोस्तों, पूरी तरीके से हमने आपको चित्रात्मक बताया है। मनोविज्ञान की बात करें, नीचे आपको लिंक भी मिल जाएगी गुरुजी वर्ल्ड टेलीग्राम की, ठीक है। पहली बात अगर करें मनोविज्ञान की की क्या है, पहले अगर आई थी मनोविज्ञान तो उसको आत्मा का विज्ञान कहा गया, उसके बाद मन का विज्ञान कहा गया, उसके बाद चेतना का विज्ञान कहा गया, उसके बाद व्यवहार का विज्ञान कहा गया। यानी वर्तमान में मनोविज्ञान किसका पार्ट है, तो वर्तमान में व्यवहार का विज्ञान है मनोविज्ञान। अभी मैं पूरा आपको स्लाइड में चित्रात्मक बताऊँगा, पहले समझ लो केवल। आत्मा का विज्ञान को मानने के लिए दोस्तों अरस्तु, सुकरात और प्लेटो रहे। मन का विज्ञान को मानने के लिए पंपोलॉजी और रूसो रहे, अभी मत लिखना। चेतना का विज्ञान को मानने के लिए विलियम वुंट और विलियम जेम्स रहे, मतलब विलियम वाले जितने भी हमारे साइकोलॉजिस्ट रहे हैं वो चेतना वाले हैं, और व्यवहार का विज्ञान मानने वाले मिस्टर वॉटसन रहे हैं जो व्यवहारवाद के जनक भी कहलाए। ठीक है, ये हमने आपको केवल की सुनाई है। अब हम इस चीज को अलग-अलग डिवाइड में अलग-अलग चीज तरीके से जहां से क्वेश्चन बनते हैं वहां से देखते हैं। ठीक है ना, स्लाइड हमारी क्या है, मनोविज्ञान से आने वाले प्रश्न जो आते हैं वो यहां से आते हैं। कहता है ये बताओ कि आत्मा को मनोविज्ञान का पार्ट मानने वाले कौन-कौन से साइकोलॉजिस्ट रहे हैं। तो देखो दोस्तों, अगर बात करते हैं कि प्लेटो और अरस्तु और डेकार्टे, इन लोगों ने आत्मा का मनोविज्ञान माना है, तो शाब्दिक अर्थ क्या है कि मनोविज्ञान को आत्मा का मनोविज्ञान किसने माना है सोलहवीं शताब्दी में। मैं आपको और दूसरी स्लाइड में समझाने की कोशिश करूंगा। तो क्वेश्चन में यह पहला बनता है कि आत्मा का मनोविज्ञान, आत्मा का विज्ञान कब आया, तो सोलहवीं शताब्दी में आया है, और यह सोलहवीं शताब्दी के अंत अंत तक यह परिभाषा काम नहीं करी। मतलब कहा गया कि आत्मा का मनोविज्ञान हो ही नहीं सकता, और इसको मानने वाले कौन थे, प्लेटो, अरस्तु और डेकार्टे। सुनिएगा, अब आपसे क्वेश्चन क्या बनता है। क्वेश्चन यह बनता है कि यह बताओ मेरे भैया कि सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को किसका पार्ट माना जाता था, तो आत्मा का विज्ञान कहा जाता था। आत्मा का विज्ञान अगर कहा जाता था तो यह बताओ कि इन सभी के जो साइकोलॉजिस्ट हैं, यानी इन सभी के प्रवर्तक कौन है, इनको मानने वाले कौन हैं, तो आत्मा का विज्ञान मानने वाले हैं प्लेटो और अरस्तु। ये दो भारतीय ऋषिमुनि थे। बाद बाकी डेकार्टे की बात करें, अन्य अन्य की बात करें, वहां से क्वेश्चन नहीं आता। यही दोस्तों दो क्वेश्चन अगर आएंगे तो आएंगे, ठीक है ना, याद रखना है। आत्मा का विज्ञान सोलहवीं शताब्दी में किसने, प्लेटो, अरस्तु, डेकार्टे। क्लियर? चलूं आगे, रटा दिया है। सत्रहवीं शताब्दी में आया। अब कहा गया कि सोलहवीं शताब्दी में आत्मा का मनोविज्ञान से काम नहीं चलेगा, तो वो परिभाषा आत्मा का मनोविज्ञान वहीं खत्म हो गई। अब जैसे ही सत्रहवीं शताब्दी आई और कहा जाता है, क्वेश्चन में पूछा जाए अगर कि मनोविज्ञान को सत्रहवीं शताब्दी में किसका पार्ट माना गया, तो मनोविज्ञान को सत्रहवीं शताब्दी में मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना गया। अब तीसरा क्वेश्चन सुनिएगा, मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना गया, चलो मैं ठीक है मान लेता हूं, तो यह बताओ कि मन या मस्तिष्क का विज्ञान को मानने वाले कौन थे, तो पेम्पोलॉजी थे, ठीक है ना, पेम्पोलॉजी कर लेना यहां पर, पेम्पोलॉजी थे। और यह दोस्तों इटली के मनोवैज्ञानिक। लेकिन समय बीता और समय बीता, फिर थोड़े दिन बाद क्या हुआ कि सत्रहवीं शताब्दी के बाद अठारहवीं शताब्दी तक चली यह परिभाषा, और अठारहवीं शताब्दी के अंत तक यह परिभाषा भी अमान्य कर दी गई, यानी अब यह भी भैया मन और मस्तिष्क का मनोविज्ञान नहीं चलेगा। तो सोलहवीं में क्या आत्मा का प्लेटो और अरस्तु, सत्रहवीं में क्या मन का और पेम्पोलॉजी, ठीक है ना। अब बात आती है, अब डायरेक्ट अठारहवीं छोड़ के उन्नीस आती है, क्योंकि अठारहवीं तक ही चला था मनोविज्ञान का, मन और मस्तिष्क का मनोविज्ञान।
19वीं शताब्दी में दोस्तों एक परिभाषा, एक नया चेंजमेंट, एक नया जमाना, एक नया क्रेज आया और उसमें कहा गया कि मनोविज्ञान एक चेतना का मनोविज्ञान है गाइस। जी हाँ, मनोविज्ञान कैसा है? एक चेतना का मनोविज्ञान है। तो यहीं से क्वेश्चन की सुमार लग जाती है एग्जाम में। ऐसा कहता है क्वेश्चन, कहता है आपसे कि ये बताओ कि चेतना का मनोविज्ञान मानने वाले साइकोलॉजिस्ट निम्नलिखित में से कौन-कौन हैं? तो दोस्तों बात करेंगे 19वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को चेतना का मनोविज्ञान कहा गया। यहां से एक और क्वेश्चन आता है कि चेतना शब्द की निंदा किसने की थी और किस बुक में की थी और भैया कब की थी। तो सुनिए पहले, 19वीं शताब्दी में चेतना का मनोविज्ञान विलियम वुंट ने माना, विलियम जेम्स ने माना, वाइस ने माना, विलियम जेम्स सली ने। तो एक ट्रिक हमेशा याद रखना मेरे भाई कि 19वीं शताब्दी में चेतना का मनोविज्ञान को मानने वाले सभी जो नाम होते हैं वो विलियम से स्टार्ट होते हैं, ठीक है ना। विलियम जेम्स, विलियम वुंट, दो ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिंदगी में, गलत मत कर लेना। माना गया था। और देखिए थोड़े दिन बाद क्या हुआ, 19वीं शताब्दी जैसे जैसे बढ़ी आगे, फिर वही बात कि अब ये भी परिभाषा अमान्य हो गई। अब क्या आया, एक नया दौर आया है दोस्तों। और पहले हम एक बार और आपको स्लाइड दिखाते हैं कि 19वीं शताब्दी में दो ही क्वेश्चन आते हैं। 19वीं शताब्दी को कौन सा मनोविज्ञान का पार्ट कहा जाता है, तो चेतना का विज्ञान कहा जाता है। और इनको मानने वाले कौन हैं, तो विलियम वुंट और विलियम जेम्स हैं, यानी दोनों विलियम से स्टार्ट हैं। याद रखना मेरे भाई, ये दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाएंगे, ठीक है। अब जैसे ही 19वीं शताब्दी चेतना का मनोविज्ञान माना गया तो थोड़े दिन बाद यह भी परिभाषा अमान्य कर दी गई और कहा गया एक नया दौर स्टार्ट हुआ, एक नया दौर स्टार्ट हुआ दोस्तों। उसके पहले एक पॉइंट बनता है कि जहां पर अभी मैंने चेतना वर्ड लिया है, क्या जहां पर मैंने अभी एक चेतना वर्ड लिया है कि मनोविज्ञान 19वीं शताब्दी में चेतना का मनोविज्ञान कहलाता था, तो यहां से एक और important, very very most important question बनता है। कहता है ये बताओ कि चेतना शब्द का प्रयोग किसने भरसक निंदा के रूप में किया है, यानी चेतना का निंदा किसने किया है और अपनी बुक में किया है, कौन सी बुक में किया है, कितने पृष्ठ नंबर पर किया है। तो विलियम मैकडूगल ने दोस्तों अपनी बुक आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी में पृष्ठ संख्या यानी पृष्ठ नंबर 16 पर चेतना शब्द की भरकस, यहां पर भारत लिख गया है, माफी चाहूंगा, भरकस निंदा की है। क्या भरकस निंदा की है, यानी बहुत ही ज्यादा निंदा की है। तो क्वेश्चन क्या बना था पिछली बार, सुन लीजिएगा। ऐसा बना था कि यह बताएं कि निम्नलिखित में से चेतना शब्द की निंदा किस बुक में की गई है। दूसरा क्वेश्चन यह बना था कि भैया चेतना शब्द को निंदा करने वाला महान साइकोलॉजिस्ट कौन था? तो विलियम मैकडूगल। किस बुक में? आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी में, पृष्ठ संख्या सोलह पर। और किसकी निंदा की गई? चेतना शब्द की निंदा की। ठीक है, याद रखेंगे। चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा समय बीता था 19वीं शताब्दी में, और एक और सबसे ज्यादा फैक्ट में पूछा जाने वाला प्रश्न यही है, अब बनता है क्योंकि यही तो वर्तमान का काल है। 20वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाने लगा। जी हां, आज तक यह परिभाषा प्रचलित है, यानी जो हम जी रहे हैं वो आज तक प्रचलित परिभाषा है। अगर क्वेश्चन में यह आए कि वर्तमान समय में मनोविज्ञान का कौन सा पार्ट प्रचलन में है, मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है, तो मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। अगर क्वेश्चन में फिर से मैं दोहरा रहा हूं, वर्तमान समय में मनोविज्ञान किस विज्ञान का आधार माना जाता है, तो मनोविज्ञान व्यवहार का आधार माना जाता है, व्यवहार का विज्ञान माना जाता है, जो आज तक परिभाषा प्रचलित में है। ठीक है, लेकिन बात यहीं पर नहीं थम जाती है। व्यवहार का विज्ञान, चलो ठीक है मान लेता हूं, बीसवीं शताब्दी की बात करूं या इक्कीसवीं सदी, सदी की बात करूं, तो व्यवहार का विज्ञान मानने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है, मनोवैज्ञानिक का नाम क्या है, साइकोलॉजिस्ट का नाम क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहां पर वेस्ट इंपॉर्टेंट यही क्वेश्चन पूछा जाता है मिस्टर वॉटसन। वॉटसन एंड इसके अलावा वुडवर्थ, स्किनर, थॉर्नडाइक, मैकडूगल, केवल आपसे यही क्वेश्चन आएगा, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। हमने जो जो आपको बताया है वो वो केवल उतना ही पढ़ना है, ठीक है ना सर। मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना है किसने? Watson, Woodworth, Skinner, Thorndike. Clear? चलूं आगे, चलूंगा दोस्तों आगे। तो इस समय अगर हम बात करें बेहतरीन श्रृंखला में आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं दो पॉइंट इंपॉर्टेंट जो ज्यादा सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, फिर चलेंगे क्वेश्चंस पर। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट अच्छी तरीके से आप सुनिएगा और रियलाइज करिएगा। हम चाहेंगे कि सारे क्वेश्चंस आप अच्छी तरीके से एग्जाम में आए। तीस क्वेश्चन अगर आए एग्जाम में तो तीसों क्वेश्चन आप सही आसानी से कर लेंगे, ठीक है ना, सही आसानी से कर लेंगे दोस्तों। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे आपके लिए। यहां पर कह रहा है मनोविज्ञान की पहली विश्व की प्रयोगशाला, मनोविज्ञान की पहली विश्व की प्रयोगशाला किसने स्थापित की थी? तो विलियम वुंट की बात कर लेते हैं। क्या विलियम वुंट की बात करेंगे? जी हां। तो यहां से दोस्तों बहुत सारे पॉइंट बनेंगे जिसमें हम बात करने वाले हैं सबसे पहले विश्व की पहली प्रयोगशाला, यानी विलियम वुंट का नाम एक बेहद चर्चे में आता है हमेशा आपके एग्जाम में। आपसे कहता है कि विलियम वुंट यानी विलियम वुंट ने अठारह में जर्मनी के लिप्सिंग नामक स्थान पर मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की स्थापना की। तो पॉइंट यहां पर क्या बन गया है कि सबसे पहला ऐसा मनोवैज्ञानिक कौन है जिसने पहली प्रयोगशाला को खोला? तो भैया अगर वो खोलेगा तो ये बताओ वो जनक होगा ना। तो वो यहां से यही क्वेश्चन बन के आता है कि मनोविज्ञान प्रयोगशाला का जनक कौन है, तो विलियम वुंट जनक हो जाएंगे। कब खोली? अठारह में। कहां खोली? जर्मनी के लिप्सिंग स्थान पर। और मनोविज्ञान की यह प्रथम प्रयोगशाला कहलाई, जिसको कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय के नाम से वर्तमान में जाना जाता है। विलियम वुंट को प्रायोगिक मनोविज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन हमेशा बनते हैं, तीनों क्वेश्चन। किसको जनक कहा जाता है? William Wundt. किसने पहली प्रयोगशाला खोली? William Wundt. कब खोली? अठारह में। कहां खोली? जर्मनी के लिप्सिंग शहर में। तीन क्वेश्चन हो गए। चौथा क्वेश्चन, जर्मनी का लिप्सिंग शहर अब क्या है? कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी कौन है? विलियम वुंट हो जाएंगे। यहीं पर बात नहीं थमती है दोस्तों, आगे दोस्तों बात आती है कि चलो ठीक है, मैं मान लेता हूं कि विश्व में विलियम वुंट हो जाएंगे, तो ये बताओ कि भारत में पहला मनोवैज्ञानिक की प्रयोगशाला खोलने वाला जनक कौन था, कहां खोली गई और वो जो है खोलने वाले का नाम क्या था। यानी अगर हम बात करते हैं एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजिस्ट की बात करें इंडिया के, तो वो नाम आता है दोस्तों। यहां पर आपकी बात करेंगे सबसे पहले, पहले मैं आपको बता ही देता हूं, भारत की प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापना डॉक्टर एस एन सेन गुप्ता ने, यानी आपको केवल इतना याद रखना है डॉक्टर सेन गुप्ता ने यहां पर पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला खोली है, जिनको नरेंद्र नाथ सेन गुप्ता कहा जाता है। अगर पूछे कि कब खोली तो 1915 से 1916 की बात है, और कहां खोली है? कलकत्ता के विश्वविद्यालय में इन्होंने उस प्रयोगशाला को खोला है। ठीक है, तो याद रखेंगे दोस्तों इस क्वेश्चन का, यहां पर जो भी क्वेश्चन आएगा वो क्लियर अच्छी तरीके से आप कर जाएंगे। ठीक है, अब बात आती है मनोविज्ञान में अगर पूछा जाए कि यह बताओ कि अमेरिका में प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना स्टेनले हॉल द्वारा की गई। अब देखो ये प्रयोगशाला की बात नहीं कर रहा, यहां पर केवल यह कह रहा है कि जो बाल मनोविज्ञान की प्रयोगशाला उसके जनक अगर अलग कहलाए, फर्स्ट साइकोलॉजी जो लेबोरेटरी थी उसमें काम नहीं हुआ, लेकिन वो भी सबसे पहले किसने खोली? स्टेनले हॉल ने। अब बात आती है कि विलियम वुंट क्यों कहे जाते हैं, तो सुनिए, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि बाल अध्ययन के पितामह, जो छोटे बच्चे होते हैं, बाल अध्ययन के पितामह या किशोरों किशोर अध्ययन के पितामह किसे कहा जाता है, तो जीएस हॉल यानी बोले तो स्टेनले हॉल कहा जाता है। इन्होंने अपनी पुस्तक एडोलसेंस लिखी है।
जिसमें किशोरों के बारे में, किशोरावस्था के बारे में बेहतरीन वर्णन किया है। तो फिलहाल ये सारे आपके पॉइंट हो चुके हैं दोस्तों। अब हम चलेंगे क्वेश्चंस की श्रृंखला में। आपसे निवेदन है कि आपने लाइक किया है या नहीं किया है, सब्सक्राइब किया है नहीं किया है, बस मेरा तो ये मकसद है कि मैं 100% दूंगा पढ़ाने में, क्योंकि मैं शिक्षक बनाता हूं। आज अगर देर कर रहे हैं सब्सक्राइब करने में तो मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि सब्सक्राइब से किसी का लाभ नहीं है, बस आपको नोटिफिकेशन यहाँ पर मिल जाएगा और आपका बस इतना लाभ हो जाएगा कि सरकारी सीट आपको एक भी पैसा नहीं मेरी तरफ से मांगा जाएगा। मैं राष्ट्रहित में शिक्षा देता हूँ क्योंकि मैं हमेशा से हज़ारों बच्चे, लाखों बच्चे यहाँ पर निकलते हैं बेहतरीन रिजल्ट के साथ, और रिजल्ट पूरी तरीके से आंखों के सामने यहाँ रखा जाता है, ठीक है ना। जिस समय आप सरकारी सीट प्राप्त कर लेंगे उस समय आप चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, ये वादा है। ये कोई नहीं कहेगा यूट्यूब पर, मैं कहता हूं क्योंकि मेरे अंदर किसी चीज का मोह नहीं है। पहला क्वेश्चन, व्यवहारवाद के प्रतिपादक कौन है? तो याद रखिएगा व्यवहारवाद के प्रतिपादक हैं मिस्टर कौन है? वॉटसन है। याद रखिए दोस्तों, मिस्टर वॉटसन आपके व्यवहारवाद के प्रतिपादक हैं। वॉटसन की बात करें, ये व्यवहारवाद के प्रतिपादक तो हैं यानी जनक तो हैं, लेकिन व्यवहारवाद शब्द का प्रयोग किया था outline of psychology, outline of psychology में, यानी यह पुस्तक विलियम मैकडूगल की है। जब क्वेश्चन ये पूछा जाए कि व्यवहारवाद के जनक कौन है, वॉटसन, इसके प्रयोगकर्ता कौन है, तो शब्द प्रयोगकर्ता है दोस्तों विलियम मैकडूगल। कहां किया? आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी की बुक में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस जो है नेक्स्ट, 21वीं शताब्दी में मनोविज्ञान का मुख्य आधार तय हुआ। यानी मैंने क्या बोला था, सोलहवीं की बात करी तो आपने कहा कि भैया ये बताओ कि सोलहवीं शताब्दी में आपने हमें बताया कि आत्मा का मनोविज्ञान, सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान में आया मन और मस्तिष्क का मनोविज्ञान, अठारहवीं तक चला, और उन्नीसवीं में आया दोस्तों चेतना का, बीसवीं में आया दोस्तों आपका मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान। लेकिन ये इक्कीसवीं क्या है? अरे सर ये इक्कीसवीं हो, बाईसवीं हो, तेईसवीं हो, अरे अभी तो वर्तमान चल रहा है बीसवीं और इक्कीस इक्कीसवीं में तो वही रहेगा क्योंकि चेंजमेंट हुआ नहीं है, व्यवहार का मनोविज्ञान ही रहेगा। और इसको मानने वाले थे मिस्टर वॉटसन, स्किनर, थॉर्नडाइक। तो दोस्तों चलेंगे नेक्स्ट वन की तरफ और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये रहा कि वॉटसन मनोविज्ञान के किस अवधारणा को मानने वाले थे। तो वॉटसन मनोविज्ञान के चेतनावाद की बात करें, गेस्टाल्टवाद की बात करें, व्यवहारवाद की बात करें, या फिर नन ऑफ these की बात करें, या फिर ऑल एबव की बात कर लो। वॉटसन की बात करें दोस्तों, आप सभी जानते हो कि वॉटसन जाने जाते हैं व्यवहारवाद के जनक। बिहेवियरिज्म इनकी प्रमुख बुक है। व्यवहारवाद के जनक हैं तो दोस्तों व्यवहारवाद के साथ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर जाएगा सी के साथ। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर है, किसके प्रयासों से, ध्यान दीजिएगा, किसके प्रयासों से शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला सन अठारह में रखी गई थी। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों आधारशिला शिक्षा मनोविज्ञान की बात करी है, तो यहाँ तो आप विलियम वुंट की बात तो कर नहीं रहे, तो हम सिंपल सी बात हमने ऊपर पढ़ाया है वो स्टेनले हॉल के साथ जाएगा, क्योंकि जो ये क्वेश्चन मैं पढ़ा रहा हूं वो इस वीडियो में जो मैंने ऊपर डिस्क्रिप्शन कराया है वहीं से है, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात करें नेक्स्ट वन की, और नेक्स्ट वन कह रहा है विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को बताया है, मन का विज्ञान बताया है, आत्मा का विज्ञान बताया है, चेतना का विज्ञान बताया है, व्यवहार का विज्ञान बताया है। सब्सक्राइब करने के लिए हर बहन हर भाई का दिल से धन्यवाद। आप किस शहर से हैं ये हमें जरूर कमेंट करें, ठीक है। तो यहां पर अगर हम बात करें विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को बताया है, क्या बताया है विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को? बच्चे कह रहे हैं भाई मन का विज्ञान बताया, तो बताना चाहूंगा भाई सिंपल सी बात हमने कहा था विलियम के जितने भी शब्द हैं, चाहे विलियम वुंट हो चाहे विलियम जेम्स हो, वो सभी दोस्तों चेतना का विज्ञान ही कहलाएंगे, क्योंकि विलियम मैकडूगल ने चेतना शब्द की भरसक निंदा की है। आपको पढ़ाया नहीं क्या ऊपर? बिल्कुल पढ़ाया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, थोड़ा सा मैं आपको यहां पर ले चलता हूं, दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन लिए हैं बिना विकल्प के। मनोविज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने करा है? तो कमेंट करिएगा किसने किया है, कब किया है, कहां किया है, किस बुक में। तो देखिएगा दोस्तों अगर किसने किया है, सुनिएगा किसने किया है, तो किया है रुडोल्फ गोल्काई ने, ठीक है। कब किया है अगर पूछे तो 1590 में किया है। अरे सर पूछे जो है कहां किया है, क्या कहां किया है, तो यार याद रखो कि ये पुस्तक थी दोस्तों साइकोलॉजिया पुस्तक थी, क्या साइकोलॉजिया पुस्तक थी, उसमें किया है। तो आंसर फिलहाल ये पूछा है सबसे पहले किसने किया है, तो रुडोल्फ गोल्काई ने किया है। फ्री पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, join the Telegram, Telegram description में मिल जाएगा, या फिर आपको सर्च कर लेना है क्या गुरुजी वर्ड सर्च कर लेना है, ठीक है ना। ग्रीन लोगो मिल जाएगा जैसा आपको यूट्यूब पर दिख रहा है, G U R U J I space W O R L D. हर बहन हर भाई हर तबके का बच्चा जुड़ा हुआ है हजारों संख्या में। आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी मनोविज्ञान की किताब किसने लिखी है? आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी मनोविज्ञान की किताब किसने लिखी है? हमने तीन चार क्वेश्चन यहां पर किताबों की चर्चा की इस वीडियो में। एक तो रुडोल्फ गालकाई की साइकोलॉजिया पुस्तक, एक बिहेरिज्म आपके वॉटसन की पुस्तक, एक एडोलसेंस आपकी हमने बात करी है भाई जीएस स्टैनले हॉल की, और एक आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक की बात करी है इस वीडियो में। तो मनोविज्ञान की किताब किसने लिखी है दोस्तों? आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी लिखी है भैया, किसने लिखी है? विलियम मैकडूगल ने। किसने लिखी है? विलियम मैकडूगल ने लिखी है, जिसमें चेतना शब्द का भरकस निंदा हुआ है। विलियम मैकडूगल ने इसी पुस्तक में व्यवहार शब्द का सबसे पहले प्रयोग भी किया है। तो व्यवहार शब्द के जनक आपके विलियम मैकडूगल, केवल व्यवहार के जनक अगर पूछा जाए, व्यवहार बाद के जनक अगर पूछा जाए तो दोस्तों वो हो जाएंगे मिस्टर वॉटसन, ठीक है ना। शब्द के प्रयोगकर्ता हैं आपके विलियम मैकडूगल, जिनकी ये पुस्तक है।
तो दोस्तों ये कैसा रहा वीडियो, पूरी तरीके से डिस्क्रिप्शन आपको पड़ा है। जितने भी बच्चे यहाँ पर देखना चाह रहे हैं, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, जो बाद में बच्चे आए हैं यूपी टेट के लिए हमने बेहतरीन तरीके से पूरी तरीके से क्या करा है, पूरी तरीके से दोस्तों यहाँ पर देखो मैंने किस तरीके से आपको फिगर वाइज समझाने की कोशिश की है, सारा फिगर वाइज समझाने की कोशिश की है। तो दोस्तों इसी तरीके से हमारी चलेगी आधारशिला यानी शून्य से ये पहली क्लास थी, और इसी तरीके से हर सब्जेक्ट की एक प्लेलिस्ट आपको, कोई भी आपको ऐप नहीं, कोई साइट नहीं, कोई पेड कोर्सेज नहीं, हमारी एक कलम से सुनहरी क्रांति हम लिख देंगे आपके सरकारी सीट आपके भविष्य तक। हमारा 50% मेहनत रहेगा, आपका 50% मेहनत रहेगा और बराबर हो जाएगा 100%। मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप 100 करो मैं 100 करूँगा, अरे हम करेंगे प्रयास और सफलता रहेगी आपकी। आप सभी के माता-पिता अगर खुश होंगे, सिलेक्शन से अगर खुश होंगे तो उस खुशी में यार हम भी शामिल हो जाएंगे। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी के सपने के साकार करने के लिए, हर शिक्षा मित्र के सपने को साप-, साकार करने के लिए, हर वीटीसी बीएड के सपने को साकार करने के लिए एक शिक्षक का platform Guruji world exam study, हम हैं प्रयासरत कदम से कदम पर गुरुजी वर्ल्ड एग्जाम स्टडी। आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल, इंकलाब जिंदाबाद। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी को इंकलाब जिंदाबाद। सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सबसे पहले तुरंत जाएंगे पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए ज्वाइन द टेलीग्राम, सर्च करेंगे G U R U J I space W O R A D Guruji world. नीचे आपको लिंक भी मिल जाएगी, अगर आपने डाउनलोड करके रखा है टेलीग्राम तो नीचे लिंक क्लिक करोगे, डिस्क्रिप्शन में दी है, उस लिंक को क्लिक जैसे ही करोगे वैसे ही आपको मिल जाएगी भैया एक टेलीग्राम ग्रुप, अपना ज्वाइन कर लेना, ज्वाइन का ऑप्शन आएगा। हर बच्चा हर बहन बिल्कुल पूरी तरीके से प्राइवेसी है। वंदे मातरम, मस्त रहिए, खुशहाल रहिए, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िएगा, क्योंकि समय बाद में ये नहीं कहने का होना चाहिए कि कोई बच्चा एग्जाम में एडमिट कार्ड आ जाए और फिर कहे कि सर पूरी तरीके से जल्दी से करवा दो, तो डिप्रेशन हो जाता है। मैंने अपने समय के हिसाब से समय से पूर्व सारी क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं। वंदे मातरम दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Love you guys, thanks for watching video Guruji world exam study. इंकलाब जिंदाबाद।